नमस्कार, मैं हिमांशु मिश्रा और आप देख रहे हैं News twenty four. तो भारतीय जनता पार्टी ने एक और लिस्ट जारी कर दी है लोकसभा चुनाव के मद्देनजर। ये दूसरी लिस्ट है भारतीय जनता पार्टी की जिसमें बहत्तर नाम है। इससे पहले एक सौ पंचानवे नामों की पहली लिस्ट जारी की थी और इस बार जो लिस्ट जारी की है उसमें काफी दिग्गज शामिल है। कईयों का टिकट भी कटा है, उसका जिक्र भी करेंगे। साथ ही साथ जो दिग्गज हैं कौन सी सीट से चुनावी ताल ठोकते हुए नजर आएंगे ये भी बताएंगे, क्योंकि इसमें से कुछ चेहरे ऐसे भी हैं जो लोकसभा चुनाव नहीं लड़े थे पिछली बार, इस बार उनको लोकसभा चुनाव लड़ाया जा रहा है, वो राज्यसभा में थे। ऐसा एक नाम आप तस्वीर में भी देख पा रहे होंगे। तो अब ऐसे कई और भी नाम हैं जिनको राज्यसभा से अब लोकसभा चुनाव लड़ाया जा रहा है। एक एक करके जिक्र करते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने टॉप ट्वेंटी कौन से ऐसे उम्मीदवार उतारे हैं जो कांग्रेस पार्टी या इंडिया गठबंधन के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकते हैं, आपको बताते हैं एक एक करके। सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली से, पूर्वी दिल्ली से हर्ष मल्होत्रा को टिकट दिया है। जी हां, आप जानते हैं कि gautam gambhir पिछली बार इसी सीट से चुनाव लड़े थे और जीते थे, लेकिन चुनाव की घोषणा हो, जो ये लिस्ट आनी थी उसकी घोषणा हो, उससे पहले ही उन्होंने अपने कदम पीछे खींच लिए और कहा कि मैं संन्यास ले रहा हूं। और उसके बाद पहली लिस्ट में तो इस सीट का नाम नहीं था पूर्वी दिल्ली का, लेकिन दूसरी लिस्ट में इसका नाम रखा गया है और यहां से हर्ष मल्होत्रा को टिकट दिया गया है। अगली सीट उत्तर पश्चिम दिल्ली, यहां से योगेंद्र चंदोलिया को टिकट दिया गया है। जी हां, ये hans raj हंस की जगह इनको टिकट मिला है। hans raj हंस सांसद थे, दो हज़ार उन्नीस में उन्होंने इस सीट से चुनाव लड़ा था और जीते थे, लेकिन इस बार उनका टिकट काट दिया गया है। कुल मिलाकर दिल्ली से देखें तो अब तक जो लिस्ट आई है दिल्ली की सातों सीटों पर आ चुकी है। अगर मनोज तिवारी को छोड़ दें, उनकी एक सीट छोड़ दें, तो सभी जो मौजूदा सांसद थे उन सभी का टिकट काट दिया गया, यानी कि सात में से छह टिकट भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली से काटे हैं। इसमें पूर्वी दिल्ली की सीट बची थी जहां पर हर्ष मल्होत्रा को टिकट दिया गया है और उत्तर पश्चिम दिल्ली से योगेंद्र चंदोलिया को टिकट दिया गया है, उनको चुनावी मैदान में उतारा गया है। अब बात करते हैं अगली सीट की, तो ये हमीरपुर सीट है हिमाचल प्रदेश की। यहां से केंद्रीय मंत्री anurag thakur को फिर से रिपीट किया गया है। पिछली बार भी उन्होंने चुनाव लड़ा था और जीते थे, अच्छे मार्जिन से चुनाव जीते थे, और इस बार एक बार फिर से उन्हें ही टिकट दिया गया है और चुनावी मैदान में उतारा गया है। अगली सीट बड़ी हॉट सीट कही जाती है नागपुर की ये सीट, जहां पर Nitin Gadkari को मौका दिया गया है और Nitin Gadkari यहां पर फिर से चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। पिछले दिनों आपने देखा होगा कि महाविकास अघाड़ी की तरफ से उद्धव ठाकरे ने निमंत्रण दिया था, जब पहली लिस्ट में उद्धव ठाकरे का नाम नहीं था, नागपुर सीट का ऐलान नहीं किया गया था, कि आइए हम आपको चुनाव लड़ाते हैं और भारतीय जनता पार्टी को एक सबक दीजिए।
उसके बाद देवेंद्र फडणवीस का जवाब भी आया और उसके बाद तमाम चीजें होती रहीं। अब जब दूसरी List आई है, बहत्तर नामों की घोषणा हुई है, तो उसमें एक नाम Nitin Gadkari का भी शामिल है। नागपुर सीट से वो एक बार फिर से ताल ठोकते हुए नजर आएंगे। केंद्रीय मंत्री हैं ही और अपने काम के लिए जाने जाते हैं और पक्ष हो या फिर विपक्ष हो, हर कोई उनकी तारीफ करता है। नागपुर सीट से एक बार फिर से Nitin Gadkari चुनाव लड़ने जा रहे हैं। एक ऐसा चेहरा जो अभी तक लोकसभा चुनाव में नहीं उतरा था और राज्यसभा से सांसद थे, पीयूष गोयल, ये इस बार मुंबई उत्तर महाराष्ट्र की ये सीट है, यहां से चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। और इस सीट पर पहले पूनम महाजन ने ये सीट जीती थी, वो चुनाव लड़ी थी। प्रमोद महाजन की बेटी हैं पूनम महाजन, उन्होंने चुनाव जीता था, उनका टिकट काट दिया गया है इस बार पूनम महाजन का। और इस सीट से राज्यसभा के जो सांसद है मौजूदा पीयूष गोयल, मुंबई उत्तर महाराष्ट्र की सीट, इससे उनको इलेक्शन में उतारा गया है। अगला नाम इस लिस्ट में है पंकजा मुंडे का। बीड से, महाराष्ट्र की बीड सीट से उन्हें मौका दिया गया है और प्रीतम मुंडे उनकी बहन थी, उनका टिकट काटकर उनको इस बार जगह दी गई है। बीड से चुनाव लड़ाया गया है, एम एल ए थी अभी तक और अब उन्हें लोकसभा के चुनाव में उतारा गया है बीड की महाराष्ट्र की सीट से। देखते हैं क्या करतब वो कर पाती हैं, कितना कमाल दिखा पाती हैं। अगली सीट का जिक्र करेंगे, टॉप TOP-20 में अगली सीट है पुणे की, मुरलीधरन किशन मोहोल यहां से चुनावी ताल ठोकते हुए नजर आएंगे। इस सीट पर गिरीश भालचंद्र बापट पिछली बार जीते थे, उनकी जगह अब इन्हें टिकट दिया गया है पुणे की सीट से। मुरलीधरन किशन मोहोल भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये हॉट सीट है और इस पर चुनाव लड़ते हुए दिखाई देंगे। अगली सीट की बात करते हैं गढ़वाल की, उत्तराखंड की बात करते हैं। इस सीट पर भी कमाल हुआ है और इसके अगली वाली जो सीट है इस पर भी कमाल हुआ है, यानी कि जो हरिद्वार की सीट है और जो गढ़वाल की सीट है, इन दोनों सीटों पर पहले पूर्व सी एम यानी कि पूर्व मुख्यमंत्री उत्तराखंड के चुनाव लड़ा करते थे। इस सीट का बात करें जहां पर अनिल बलूनी को लड़ाया जा रहा है, तीरथ सिंह रावत यहां से चुनावी मैदान में थे पिछली बार, लेकिन इस बार उनका टिकट काट दिया गया है। इसके अलावा त्रिवेंद्र सिंह रावत की सीट की बात करें इस बार तो हरिद्वार से वो चुनाव लड़ने वाले हैं और पिछली बार रमेश पोखरियाल निशंक पूर्व सी एम वो भी, उनको भी इस बार हटा दिया गया, उनका पत्ता भी साफ कर दिया गया। तो इन दोनों सीटों पर यानी कि उत्तराखंड की जो दो सीटें ऐलान की गई हैं, पूर्व मुख्यमंत्रियों का पत्ता साफ करके इनको जगह दी गई है। अनिल बलूनी गढ़वाल से चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे, जबकि त्रिवेंद्र सिंह रावत हरिद्वार से ताल ठोकते हुए दिखाई देंगे। अगला जिक्र करते हैं manohar lal khattar. अभी मौजूदा राजनीति में उनकी बड़ी चर्चा हुई, मुख्यमंत्री के तौर पर अभी तक हरियाणा के जाने जाते थे, लेकिन उन्होंने दो दिन एक दिन पहले ही अपने पद से इस्तीफा दे दिया। उसके बाद ये चर्चा थी कि कहीं उनको राज्यपाल ना बना दिया जाए पंजाब का, लेकिन वो सारी अटकलें जो है खारिज हो गई हैं इस लिस्ट के सामने आने के बाद, क्योंकि manohar lal khattar को अब केंद्र की राजनीति में भेजा जा रहा है, उनको सांसदी का चुनाव लड़वाया जाएगा इस बार। करनाल उनकी सीट रहने वाली है, करनाल से वो ताल ठोकते हुए नजर आएंगे। संजय भाटिया पिछली बार चुनाव लड़े थे इस सीट से, उनका पत्ता साफ कर दिया गया है। manohar lal khattar को उनकी जगह रिप्लेस किया गया है। अब manohar lal khattar करनाल की सीट पर चुनाव लड़ेंगे। अगली सीट है गुड़गांव की, बड़ी फेमस सीट, इस पर राव इंद्रजीत सिंह यादव को टिकट दिया गया है। पिछली बार भी वो यहीं से चुनाव लड़े थे और जीते थे, इसके बाद उनको एक बार फिर से रिपीट किया गया है यहां पर। अगली सीट फरीदाबाद की है, कृष्णपाल गुर्जर यहां से चुनावी ताल ठोकेंगे, इनको भी रिपीट किया गया है। ये भी पिछली बार यहीं से चुनाव लड़े थे और जीते थे, इस बार फिर से यहीं से चुनाव लड़ेंगे। जीतेंगे या हारेंगे आने वाला वक्त बताएगा। <clears throat> Top twenty की जो List है उसमें एक और नाम है अशोक तंवर का। वो सिरसा से, हरियाणा की सीट है, वहां से ताल ठोकते हुए नजर आएंगे। आ, मजेदार बात यह है कि आ, पिछली बार अशोक तंवर इसी सीट पर चुनाव लड़े थे, लेकिन कांग्रेस के टिकट से लड़े थे और चुनाव हार गए। अब जब चुनाव हारे हैं तो वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से इस बार ताल ठोकते हुए नजर आएंगे। पिछली बार सुनीता दुग्गल यहाँ पर इसी सीट से आ, उन्होंने टक्कर देते हुए अशोक तंवर को हराया था सिरसा की सीट से, लेकिन उनका पत्ता इस बार काट दिया गया है और अशोक तंवर को जगह दी गई है। क्या वो इस बार जीत पाते हैं हारते हैं, आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन ये सियासी खेल जो है अशोक तंवर ने खेला है और पिछली बार हार गए थे और इस बार वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ताल ठोकेंगे सिरसा की सीट पर। इसके अलावा बसवराज बोम्मई, ये भी एक जाना माना चेहरा, और आपने जिस आप जानते ही हैं कि किस तरह से कर्नाटक की राजनीति में बसवराज बोम्मई ने अपने आप को स्थापित किया है। अब वो भी केंद्र की राजनीति में दिखाई देंगे, नजर आएंगे। हावेरी सीट से, कर्नाटक की हावेरी सीट है, वो इस पर चुनाव लड़ेंगे। इससे पहले शिव कुमार उदासी यहाँ पर चुनाव लड़ा करते थे और जीतते भी थे, लेकिन इस बार उनका टिकट काट दिया गया है, बसवराज बोम्मई को जगह दी गई है। इसके अलावा बात करते हैं अगली सीट की, तो धारवाड़ की सीट है कर्नाटक की। प्रहलाद जोशी यहां से ताल ठोकते हुए नजर आएंगे, इनको रिपीट किया गया है, फिर से ये यहीं से चुनाव लड़ेंगे। इसके अलावा एक और सीट है बेंगलुरु साउथ की, तेजस्वी सूर्या, यहाँ से युवा चेहरा है भारतीय जनता पार्टी के और ये भी इस बार इसी सीट से ताल ठोकते हुए नजर आएंगे। पिछली बार भी चुनाव लड़े थे और जीते थे और भारतीय जनता पार्टी के काफी तेज तर्रार नेताओं में इनका नाम शुमार होता है। तमाम तरह के बयान देना और जिस तरह से वो हावी रहते हैं विपक्ष के ऊपर, खासतौर पे कर्नाटक की राजनीति में उन्होंने अपनी एक पहचान बनाई और केंद्र की राजनीति में भी उन्होंने एक पहचान बनाई है। युवा चेहरा है, उनको इस बार फिर से बेंगलुरु साउथ से टिकट दिया गया है, वो इस बार भी यहाँ से चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। अब बात कर लेते हैं बेंगलुरु उत्तर की, जो कर्नाटक की सीट है, उस पर शोभा करंदलाजे, इनको टिकट दिया गया है। डीवी सदानंद गौड़ा का टिकट इस बार काटा गया है इस सीट पर। पिछली बार वो चुनाव लड़े थे और इस बार यहाँ पर शोभा चुनाव लड़ती हुई नजर आएंगी। वो क्या कर पाती हैं, किस तरह से अपना चुनाव लड़ती हैं, देखना दिलचस्प रहेगा।
इसके अलावा छिंदवाड़ा आ जाते हैं, मध्य प्रदेश आ जाते हैं। यहाँ पर छिंदवाड़ा में आप जानते ही हैं कि नकुलनाथ को टिकट दिया गया है इस बार कांग्रेस की तरफ से। कुछ दिन पहले ये चर्चा थी कि वो भारतीय जनता पार्टी में जाने वाले हैं। नकुलनाथ कमलनाथ जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं मध्य प्रदेश के, उनके बेटे हैं और चर्चा ये भी थी कि दोनों जो पिता पुत्र हैं वो भारतीय जनता पार्टी में जा सकते हैं, लेकिन दोनों तो नहीं गए। उसके बाद छिंदवाड़ा से नकुलनाथ को टिकट दिया गया और वो एक बार फिर से यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उनके खिलाफ विवेक बंटी साहू को चुनावी मैदान में उतार दिया है। किस तरह की फाइट रहेगी ये देखना दिलचस्प रहेगा। ये भी काफी हॉट सीट है। अगली सीट पर आते हैं, इंदौर की सीट मध्य प्रदेश की, शंकर लालवानी को यहाँ पर टिकट दिया गया है। शंकर लालवानी को एक बार फिर से रिपीट किया गया है यहाँ पर और वो फिर से चुनाव लड़ेंगे। देखते हैं क्या रिजल्ट रहता है इसका। इसके अलावा एक और सीट है तेलंगाना की मेडक की। इस सीट पर माध इस सीट पर माधव नेनी रघुनंदन राव को टिकट दिया गया है। तेज तर्रार नेताओं में इनका नाम भी शुमार होता है। कोठा प्रभाकर रेड्डी पिछली बार जो बी आर एस या फिर जो पार्टी है टी आर एस, उसके जो है नेता थे, उनकी वो पिछली बार जीते थे और इस बार भारतीय जनता पार्टी ने इस सीट से माधव नेनी रघुनंदन राव को टिकट दिया है। तो ये टॉप ट्वेंटी जो लिस्ट जारी हुई है भारतीय जनता पार्टी की बहत्तर लोगों की, उसमें लोगों के नाम है। और भारतीय जनता पार्टी ने, मैंने जैसे कि बताया कि राज्यसभा से दो प्रत्याशी आए हैं जिनको टिकट दिया गया है कि आप जाइए लोकसभा का चुनाव लड़िए जाकर। इसके अलावा जो हाईफाई नाम है, जाने पहचाने नाम है, उनको भी इस लिस्ट में शामिल किया गया है। खासतौर से manohar lal khattar जो कि मुख्यमंत्री थे और देखिए केंद्रीय मंत्री भी हैं, गडकरी साहब भी हैं, पीयूष गोयल हैं, तो तमाम लोग हैं इस लिस्ट में। अभी और भी लिस्ट आना बाकी है, लेकिन इस लिस्ट के जो टॉप ट्वेंटी नाम थे वो हमने आपको बताए। बताइए कि कैसा रहेगा इस बार भारतीय जनता पार्टी का जो चार सौ प्लस का जो नारा है, जो उनका लक्ष्य है, क्या ये सभी पूरा कर पाएंगे? कमेंट करके बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया। <clears throat>
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News twenty four.